देश में कोरोना की दूसरी लहर ऐसी आई कि नए स्ट्रेन, संक्रमण, कई तरह का इन्फेक्शन और Fungus के नए नए मामले और रूप सामने आ रहे हैं। कोरोना की दूसरी लहर कम जरूर हुई है, लेकिन खतरा हर दिन बढ़ रहा है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अभी तक तो लोग यही सुन और समझ रहे थे कि ब्लैक फंगस आखिर होता क्या है और इसके क्या लक्षण होते हैं, लेकिन अब एक नई मुसीबत और सामने आ गई है। जी हाँ, वाइट फंगस। नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूं parul tyagi. कोरोना महामारी से बुरी तरह जूझ रहे भारत में कई राज्यों में ब्लैक फंगस से कैसे निपटा जाए, इसी बारे में सोच विचार किया जा रहा है। लेकिन अब वाइट फंगस ने सबकी चिंताएं और बढ़ा दी हैं। दरअसल बिहार में वाइट फंगस के चार मामले सामने आए हैं और इन चार लोगों में से एक पटना के मशहूर डॉक्टर भी हैं। कई चिकित्सा विशेषज्ञों के अनुसार वाइट फंगस संक्रमण ब्लैक फंगस संक्रमण से ज्यादा खतरनाक है, जो कि गुजरात और महाराष्ट्र सहित कई राज्यों में भी बताया जा रहा है। चलिए पहले आपको बताते हैं कि वाइट फंगस होता क्या है। क्या होता है वाइट फंगस? चिकित्सा विशेषज्ञ ब्लैक फंगस की तुलना में वाइट फंगस संक्रमण को घातक बता रहे हैं, क्योंकि इस फंगस से फेफड़ों के साथ-साथ नाखून, त्वचा, पेट, गुर्दे, मस्तिष्क, निजी भागों और मुंह जैसे अन्य भागों पर प्रभाव पड़ता है। वाइट फंगस का गंभीर संक्रमण फेफड़ों को उसी तरह प्रभावित कर रहा है जैसे कि कोरोना की वजह से सीने में दर्द और सांस में तकलीफ होती है। पीएमसीएच के माइक्रोबायोलॉजी विभाग के प्रमुख डॉक्टर एस एन सिंह ने कथित तौर पर वाइट फंगस संक्रमण के चार मामलों का खुलासा किया। उन्होंने कथित तौर पर कहा कि भले ही सभी रोगियों में कोरोना के समान लक्षण थे, लेकिन वो इससे संक्रमित नहीं थे। सभी रोगियों का एंटी फंगल दवाओं के साथ इलाज किया गया, लेकिन संक्रमण ज्यादा खतरनाक है क्योंकि ये फेफड़ों को प्रभावित करता है। इसका पता एचआरसीटी करके प्रभाव का पता लगाया जा सकता है। वाइट फंगस के लक्षण। रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र के अनुसार वाइट फंगस संक्रमण के लक्षण मुख्य रूप से इस बात पर निर्भर करते हैं कि शरीर में फंगस कहां बढ़ रहा है, जबकि संक्रमण का सबसे आम रूप त्वचा है। वाइट फंगस चिकित्सा विशेषज्ञों को भ्रमित कर सकता है क्योंकि रोग का गंभीर रूप फेफड़ों को उसी तरह प्रभावित करता है जैसे कि कोरोना करता है। वाइट फंगस के लक्षण त्वचा का छोटा दर्द रहित दाने जो फंगस के संपर्क में आने के बाद एक से बारह सप्ताह तक किसी भी समय विकसित हो सकता है, जो बड़ा हो जाता है। फेफड़ों के संक्रमण के लक्षणों में खांसी, सांस लेने में तकलीफ, सीने में दर्द और बुखार शामिल है। यदि संक्रमण फैलता है तो ये प्रभावित शरीर के अंग पर निर्भर करता है। जोड़ों में संक्रमण से जोड़ों में दर्द हो सकता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के संक्रमण में सोचने में कठिनाई, सिरदर्द और दौरे शामिल हो सकते हैं।
White fungus सहित किसी भी रोगजनक से सुरक्षा के लिए सीडीसी ने सिफारिश की है कि पौधों के मामलों को छूते समय ग्लव्स और लंबी आस्तीन जैसे सुरक्षात्मक कपड़े पहनने से बचा जा सकता है। रोग का उपचार या तो एक छोटे ऊतक के नमूने या शरीर के संक्रमित क्षेत्र की बायोप्सी द्वारा किया जा सकता है और और रक्त परीक्षण भी कभी-कभी संक्रमण का पता लगाने में मदद करते हैं। White fungus रोग का उपचार मुख्य रूप से एंटीफंगल दवाओं के माध्यम से किया जाता है। यह जीवन के लिए खतरा नहीं है। मरीजों को करना पड़ सकता है एचआरसीटी स्कैन। चिकित्सा विशेषज्ञों का मानना है कि इस फंगल के संक्रमण का पता लगाने के लिए एचआरसीटी स्कैन की आवश्यकता हो सकती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना वायरस की तरह ब्लैक फंगस भी कम एंटीबॉडी वाले लोग, पहले से मौजूद चिकित्सा समस्याओं, डायबिटीज वाले लोग या फिर स्टेरॉइड्स का उपयोग करने वाले लोगों में संक्रमण का ज्यादा खतरा हो सकता है। ये बीमारी ब्लैक फंगस से भी ज्यादा खतरनाक बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि वाइट फंगस से भी कोरोना की तरह फेफड़े संक्रमित होते हैं। वहीं शरीर के दूसरे अंग जैसे नाखून, स्किन, पेट, किडनी, ब्रेन, प्राइवेट पार्ट्स और मुंह के अंदर भी संक्रमण फैल सकता है। तो ऐसे में जरूरी है सावधानी बरतना। जिस तरह से कोरोना से बचने के लिए जो सावधानियां बरती जा रही हैं वहीं अब भी बरतनी होगी, तभी हम इस वाइट फंगस से बच पाएंगे। और जरूरी है बच्चों का ध्यान रखना, क्योंकि ये वाइट फंगस बच्चों पर भी ज्यादा असरदार है। इसीलिए सतर्क रहिए, सावधान रहिए और सुरक्षित रहिए। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देखते रहिए News World India.